So, Hey guys Welcome you all आज हम करेंगे अपने Python में ऑपरेटर्सक्राइश। उपरेटर्स क्या होता है जो Operation करने के लिए काम आता है मतलब जो Operation सकर्फॉर्म करता है तो इसके लिए हम अपने फाइल में जाहेंगे Python Practice में उसमेज फाइल बनाएंगे ऑपरेटर्स नाम का तो उसे पहले हम comment लिखेंगे कि हम हमें पर comment लिख रहे हैं addition addition operation उम इसमें perform करेंगे तो हम इसमें addition नहीं और भी operations operations perform करेंगे इसे multiplication division okay यह सारे subtraction यह सारे operations हम perform करेंगे तो first हम क्या करेंगे अपना एप name का variable define करेंगे उसके value रख देंगे 10 and v variable है उसको हम कर देंगे 20 and हम print कराएंगे a plus b so guys अब अब हम क्या करेंगे इसको run कराएंगे तो run करने के लिए हम run पे click करेंगे and start debugging उसके बाद हम अपना file का extension लेंगे तो यह हमारा output आ गया है आप देख सकते है 30 आया है तो 20 plus 10 कितना होता है 30 होता है तो हमारा output 30 आ गया है अब ऐसे हम subtraction multiplication division यह सारे भी operations perform करेंगे तो इसके लिए पहले हम क्या करेंगे इसको copy paste कर लेंगे लिए से उसके बाद हम इसके जो symbol से हम वो change कर देंगे जैसे subtraction हो गया division हो गया multiplication हो गया यह सारे हम जल्दी से change कर देंगे तो change करने के बाद then हम इसको क्या करेंगे run करेंगे तो start debugging पर अब देख सकते हैं यह जो हमारा output है यह आच हो का है जैसे कि 10-10-20 उसके बाद division करके आपने देखा हमारे सब output आगया so thank you so much guys keep supporting